Hey guys, myself Abhyuday Pratap Singh, a second year MBBS student at AIIMS Delhi. तो बहुत दिनों से आप लोग मुझसे कह रहे थे कि भैया आप कोई जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि डिफ़िकल्ट होते हैं बायोलॉजी में या फिर फिजिक्स या केमिस्ट्री में, क्या आप अपने यूट्यूब चैनल पर हमें पढ़ा सकते हैं। सो टुडे हम एक सबसे पहला टॉपिक जो पढ़ने वाले हैं वो है cardiac cycle. ये बहुत बच्चों को टफ लगता है। ये हमारा बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन में क्या कहते हैं एक टॉपिक है इलेवेंथ क्लास की बायोलॉजी एनसीईआरटी में। Uh, हमारा इस वीडियो के थ्रू मेन फोकस ये रहेगा कि ये जो वीडियो है बहुत शॉर्ट होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल 10 मिनट के अंदर या 15 मिनट के अंदर हम पूरा cardiac cycle पढ़ेंगे और मैं अपना बेस्ट करूँगा, अपने बेस्ट एफर्ट्स डालूँगा कि आपको पूरा अच्छे से समझ में आए, ठीक है। सो आप देख पा रहे होंगे हमारे पास एक डायग्राम है जिसमें आठ बॉक्सेस दिए होंगे। देख सकते हो आप, एक बॉक्स, दो बॉक्स, तीन बॉक्स, चार बॉक्स, पाँच, छः, सात, आठ, एट बॉक्सेस दिए हुए हैं। आपको पता होता है कि cardiac cycle की ड्यूरेशन जो होती है वो ज़ीरो पॉइंट एट सेकेंड होती है, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक बॉक्स क्या है 0.1 सेकेंड को रिलेट कर रहा है। अगर मैं इसको ऐसे ऐसे शेड कर रहा हूँ इसका मतलब सिस्टोल हो रहा है, और अगर मैं उसको ऐसे खाली छोड़ दे रहा हूँ तो उसका मतलब डायस्टोल हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारा एट्रिया है, ये हमारा वेंट्रिकल है, ठीक है। तो अगर मैं मान के चलता हूँ कि हमारा हार्ट कुछ ऐसा शेप का है, ठीक है, मतलब हार्ट ऐसा होता ही है, दो एट्रिया ऊपर है, दो वेंट्रिकल नीचे हैं, ठीक है। ये आपका मान लो राइट है, ये मान लो आपका लेफ्ट साइड है, ठीक है, ठीक है, लेफ्ट साइड है। तो आप एक मिनट, इधर राइट हो जाएगा, तो आपका राइट साइड है, इधर आपका लेफ्ट साइड है। तो आपको पता होगा राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में कौन सी वॉल प्रेजेंट होती है, ट्राइकस्पिड वॉल प्रेजेंट होती है, ट्राइकस्पिड वॉल प्रेजेंट होती है। एंड देन लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में वी हैव बाइकस्पिड और मिट्रल वॉल्व, ठीक है, बाइकस्पिड और मिट्रल वॉल्व होती है। चलो, तो ये तो हो गई बेसिक बातें, इतना आपको पता होगा, दो एट्रिया होते हैं, दो वेंट्रिकल्स होते हैं। I will not about talk about these things. हम बेसिकली बात करने वाले होंगे कि हम पढ़ने कैसे वाले हैं, ठीक है, हम कैसे बहुत ईजिली cardiac cycle को समझ सकते हैं। सो नाउ हम स्टार्ट करते हैं अपने cardiac cycle को। तो देखो सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले क्या होगा, हमारे जो दोनों एट्रिया है ना ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। कॉन्ट्रैक्ट का मतलब क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट का मतलब ये होता है कि कोई चीज़ अपना जो प्रेशर है उसको ज़्यादा कर रही है, प्रेशर ज़्यादा कर रही है मतलब वॉल्यूम को कम कर रही है। कॉन्ट्रैक्ट मतलब क्या होता है, वॉल्यूम कम करना, तो वॉल्यूम कम होगा तो क्या होगा, प्रेशर अपने आप बढ़ जाएगा। तो एट्रियल सिस्टोल जो होता है आपका 0.1 सेकेंड के लिए होता है। फर्स्ट 0.1 सेकेंड जो आपका cardiac cycle का होता है that will that is to atrial systole होता है। जब आपके एट्रियल सिस्टोल कर रहे होते हैं तो वेंट्रिकल्स जो होते हैं आपके क्या कर रहे होते हैं, डायस्टोल में होते हैं, that is they are relaxing. जो एट्रिया का ब्लड होगा वो कॉन्ट्रैक्ट हो गया, मतलब एट्रिया का ब्लड किसमें आ जाएगा, वेंट्रिकल में चला जाएगा। देन उसके बाद क्या होगा, अब वेंट्रिकल में ब्लड आ गया, अब बताओ वेंट्रिकल से जो ब्लड है वो एट्रिया में फिर से जा सकता है, बिल्कुल जा सकता है। तो यहाँ पे क्या होगा, क्लोजर हो जाएगा किन वॉल्व्स का, ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व का क्या होगा, क्लोजर होगा। क्यों? क्योंकि जब ये वॉल्व्स यहाँ पे क्लोज कर जाएंगी तो वेंट्रिकल से ब्लड क्या होगा, एट्रिया में वापस फ्लो नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है, यहाँ पे हमारा फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है जिसको हम लब भी कहते हैं, लब नाम से जिसको हम जानते हैं, फर्स्ट हार्ट साउंड कहते हैं इसे। ये प्रोड्यूस होता है कहाँ पर? इस पॉइंट ऑफ टाइम पे, जहाँ पर आपकी tricuspid and bicuspid valve close करती हैं, क्योंकि ब्लड जो है वो वापस एट्रिया में ना चला जाए। अब उसके बाद क्या होगा? अब उसके बाद ये होगा कि आपका जो वेंट्रिकल्स है वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ठीक है। वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, जो आपका जो ब्लड है वो किसमें जाएगा? आपके आयोल्टा में जाएगा, ठीक है। आयोल्टा, पल्मोनरी आयोल्टा, ये सब आपको पता होगा, बेसिक चीज़ें हैं। देन आपका ये जो वेंट्रिकल सिस्टोल होता है ये होता है जीरो पॉइंट थ्री सेकेंड्स के लिए। देखो अब बहुत ईजिली समझ सकते हो। और जब आपके वेंट्रिकल सिस्टोल कर रहे होंगे तो आपके एट्रिया क्या कर रहे होंगे? डायस्टोल स्टेज में। मैंने बोल रखा है ये जो ब्लैंक स्पेस है ये आपको क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? ये जो ब्लैंक स्पेस है ये आपका डायस्टोल को रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब कि ये डायस्टोल है, ये डायस्टोल है, ये डायस्टोल है। अब आखिरी के 0.4 सेकंड में क्या होने वाला है? आखिरी के 0.4 सेकंड में दोनों जॉइंट डायस्टोल में होते हैं, मतलब कि आपका एट्रिया तो डायस्टोल कर ही रहा है, साथ ही साथ आपका वेंट्रिकल भी डायस्टोल कर रहा है। तो अब मैं बताता हूँ यहाँ इस पॉइंट ऑफ टाइम पे क्या होने वाला है। अब यहाँ पे क्या होने वाला है, यहाँ पे आपका क्या होगा, जब वेंट्रिकल सिस्टोल कर गए, मतलब वेंट्रिकल्स का जो सारा ब्लड, सारा ब्लड था वो आयोल्टा में चला गया, आयोल्टा या पल्मोनरी आयोल्टा में चला गया। अब क्या होगा भाई, आयोल्टा या पल्मोनरी आयोल्टा से ऐसा भी तो हो सकता है कि ब्लड वापस से वेंट्रिकल में आ जाए। यहाँ पे हमने यही तो देखा था कि यहाँ पे जब tricuspid and bicuspid valve क्यों क्लोज हुई थी, क्योंकि वेंट्रिकल का ब्लड एट्रिया में फिर से ना चला जाए। तो अब वही चीज़ यहाँ भी है ना कि जब आपका ऐसा कुछ होगा, वेंट्रिकल होगा, जब आपका, ये आपका राइट वेंट्रिकल है, या आपका लेफ्ट वेंट्रिकल है, तो इधर आपका ऐसे होगा ना, ये आपका मान लो एओर्टा है इधर, ठीक है, इधर आपका पल्मोनरी एओर्टा है, तो ऐसा हो सकता है कि इधर का जो ब्लड है, इधर का जो ब्लड है वो वापस से इधर की तरफ आ जाए अगर वॉल्स का क्लोजर ना हो। तो आपको पता होगा कि वेंट्रिकल्स और एओर्टा के बीच में कौन सी वॉल प्रेजेंट होती है। यहाँ पर आपकी वॉल प्रेजेंट होती है जिसका नाम होता है सेमी लूनर वॉल्स। क्या नाम होता है? Semi lunar valve, semi lunar valves. तो अब होगा इनका क्लोजर। वहाँ पे क्या हुआ था, वहाँ पे क्लोजर हुआ था लब, जब हार्ट साउंड प्रोड्यूस हुआ था ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल का। बट यहाँ पे जो सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है उसको हम कहते हैं dub. Second heart sound which is known as dub, ठीक है। तो डब प्रोड्यूस होगा जो कि कब प्रोड्यूस हुआ, सेमी लूनर वॉल्स के क्लोजर के, मतलब dub is produce due to the closure of semi lunar valves and lub is produce due to the closure of bicuspid, bicuspid and tricuspid valve. तो ये तो होगी नॉर्मल बातें। अब क्वेश्चन क्या आ सकता है, क्वेश्चन आ सकता है what is the time duration between lub and dub, मतलब कि लब जो फर्स्ट हार्ट साउंड है और सेकंड हार्ट साउंड आपका डब है, इन दोनों के बीच में ड्यूरेशन क्या है। तो आप सिंपल से देख सकते हो कि इन दोनों के बीच की ड्यूरेशन क्या है, एक डिब्बा, दो डिब्बा, तीन डिब्बा। और यहाँ पे मैंने बता रखा है एक डिब्बे का मतलब क्या है, 0.1 सेकेंड, तो इसका मतलब 0.3 सेकेंड है आंसर। समझ में आया? फिर पूछ सकता है इस डिब्बे से वो कितना ज़्यादा आसान हो गया आपके लिए। पूछेगा एट्रियल सिस्टोल कितनी देर हुआ, तो सिंपल 0.1 सेकेंड हुआ। एट्रियल डायस्टोल कितने सेकंड हुआ, 0.7 सेकंड हुआ। वेंट्रिकल सिस्टोल कितने सेकंड हुआ, लो 0.3 सेकंड हुआ। वेंट्रिकल डायस्टोल कितने सेकंड हुआ, एक दो तीन चार पाँच, 0.5 सेकंड हुआ।
फिर पूछेगा जॉइंट डायस्टोल कितने देर हुआ, तो एक दो तीन चार। जॉइंट डायस्टोल का मतलब दोनों साथ में डायस्टोल कर रहे थे, एट्रिया भी आपका वेंट्रिकल भी। तो ये जो आपका ट्रिक है ये बहुत अच्छा है और इसके थ्रू आप ना पूरा cardiac cycle आराम से कर सकते हो, सारे क्वेश्चंस आप cardiac cycle के कर सकते हो, जिसमें भी आपको अभी तक दिक्कत आ रही थी कि लब डब कब प्रोड्यूस होते हैं, इनके बीच का टाइम पीरियड क्या होता है, एट्रिया कब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, वेंट्रिकल कब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, और फिर कैसे कैसे क्या होता है, तो यहाँ से आप बहुत ही ईजिली समझ सकते हो, ठीक है। अगर आपको और क्या कहते हैं डिटेल में पढ़ना है तो मैं इसके आगे अपने इस वीडियो में पढ़ा दे रहा हूँ। अगर हम अपना मतलब ये तो बेसिक हो गया cardiac cycle का, मतलब इतना तो एकदम आना ही चाहिए, ठीक है। टाइम ड्यूरेशन आपको पता होनी चाहिए। अब बात करते हैं हम कुछ और चीज़ों के बारे में जो आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है। So first we are gonna talk about stroke volume क्या होता है, ठीक है। We are first gonna talk about stroke volume क्या होता है। Then second हम बात करेंगे कार्डियक आउटपुट के बारे में, ठीक है, कार्डियक आउटपुट के बारे में। ये दो चीज़ों के बारे में हम बात कर रहे होंगे। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करो यार अगर समझ में आया हो तो, ये ट्रिक अच्छी लगी हो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिक है और बहुत बच्चों को cardiac cycle में प्रॉब्लम होती है, सो ये ज़रूर याद कर लेना, ठीक है। तो अब हम आते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम और कार्डियक आउटपुट पे। तो देखो स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है। स्ट्रोक वॉल्यूम मतलब वॉल्यूम है ना, मतलब वॉल्यूम किस चीज़ का वॉल्यूम है, ये चीज़ the volume of the blood, ठीक है। It is the volume of blood जो कि हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल पंप करता है, volume of the blood which is pumped by left ventricle, ठीक है। पर कब, एक cardiac cycle में, एक cardiac cycle में हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल जितना ब्लड पंप करता है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। और ये होता है आपका सेवेंटी एम एल। कितना होता है, सेवेंटी एम एल। अब क्वेश्चन आता है पेपर में, बहुत बच्चे गलत करते हैं, क्या हम स्ट्रोक वॉल्यूम को अल्टर कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम को alter. For example exercise condition में आपका जो स्ट्रोक वॉल्यूम है वो बढ़ जाएगा। तो मेक श्योर कि आपको ये चीज़ याद रहे कि एक्सरसाइज में स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ जाता है, ठीक है। एक्सरसाइज कंडीशन में आपका स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ जाएगा। तो अगर पेपर में एक क्वेश्चन आता है कि क्या स्ट्रोक वॉल्यूम चेंज हो सकता है, yes it can be changed, yes it can be changed, okay, it can be change according to conditions. चलो फिर अब आते हैं हम कार्डियक आउटपुट पे। कार्डियक आउटपुट क्या होता है? Cardiac output is nothing but stroke volume into heart rate, ठीक है, stroke volume into heart rate. ये होता है कि हम हमारा जो लेफ्ट वेंट्रिकल है, ठीक है, लेफ्ट वेंट्रिकल जो हमारा है वो एक मिनट में कितना ब्लड पंप कर सकता है, the blood pump by left ventricle in one minute, ठीक है, blood pumped by left ventricle in one minute. तो ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इन दोनों की वैल्यू याद कर लो एज इट इज़, ठीक है। और ये भी चेंज हो सकती है, अगर स्ट्रोक वॉल्यूम चेंज हो सकता है तो बिल-, ये तो बिल्कुल ईजिली चेंज हो जाएगी। ये दोनों तरह से चेंज हो सक-, हो सकती है, या तो आपका स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ जाए तो चेंज हो जाएगी, या फिर अगर आपका हार्ट रेट बढ़ जाए या फिर कम हो जाए, तो दोनों तरह से आपका कार्डियक आउटपुट आप चेंज कर सकते हो। कार्डियक आउटपुट ज़्यादा भी हो सकता है और कार्डियक आउटपुट कम भी हो सकता है। तो blood pump by left ventricle in one minute, और ये कितना आ जाएगा, स्ट्रोक वॉल्यूम हमने कितना देखा, स्ट्रोक वॉल्यूम हमने देखा सेवेंटी एम एल, नॉर्मल हार्ट बीट कितनी होती है, हार्ट रेट मतलब कितनी बार हार्ट धड़कता है एक मिनट में। तो आपको पता है एक cardiac cycle 0.8 सेकंड में होती है, तो 60 सेकंड में कितनी बार हार्ट धड़केगा, 0.8 से डिवाइड कर दो, that will about come to 72, 72 के आसपास आएगा। सो हम 72 मान लेते हैं, तो 70 M L into 72 कितना हो जाएगा, 5040 M L, that is approximately to 5 litre, ठीक है। This is the cardiac output. इतना हमारा कार्डियक आउटपुट होता है। अब बच्चे क्या गलती करते हैं ना, बच्चे गलती ये करते हैं, कभी-कभी क्या होगा पेपर में क्वेश्चन आएगा what is the blood pump by both blood pump by the heart in 1 minute. तो अगर हार्ट की बात कर रहा है, अगर कोई हार्ट की बात कर रहा है बंदा, तो उसमें दोनों वेंट्रिकल्स आएंगे, लेफ्ट वेंट्रिकल तो आएगा ही आएगा, बट राइट वेंट्रिकल भी तो आएगा, समझ रहे हो। तो उस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, 10 लीटर, ठीक है, 10 लीटर आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको दोनों वेंट्रिकल्स कंसीडर करने होंगे। सो मेक श्योर आप ये गलती मत करना। Cardiac output is the blood pump by left ventricle, इसमें राइट वेंट्रिकल का इंक्लूजन नहीं होता है। स्ट्रोक वॉल्यूम में भी देखो मैंने लेफ्ट वेंट्रिकल लिखा हुआ है, हमने राइट वेंट्रिकल के बारे में बात नहीं कही हुई है। सो आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, और मैंने काफ़ी कोशिश की आपको पूरा cardiac cycle पहले समझाने का, देन दो पॉइंट और स्ट्रोक वॉल्यूम और कार्डियक आउटपुट जो कि आपके एनसीईआरटी में मेंशन है, और फ्रीक्वेंटली यहाँ से क्वेश्चन आते रहते हैं क्योंकि एथलीट्स में ये सब ज़्यादा होता है एंड ये बहुत ही फ्रीक्वेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और बाकी ये डायग्राम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस डायग्राम को आप क्या कहते हैं एज इट इज़ जैसा मैंने बताया है आपको याद करने को वैसे याद कर लो, और ये डायग्राम अगर आपको याद होगा तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। Okay guys, thank you. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और आपको अगर ऐसे मतलब 10-10 मिनट की और वीडियोस चाहिए तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दो, मैं और वीडियोस बना दूंगा आप लोगों के लिए, क्योंकि मेरे लिए भी सूटेबल है, ईजी पड़ता है और शायद आप लोग को भी इसमें सीधे और सीधे पढ़ाई का कंटेंट मिल रहा होगा। Okay guys, thank you so much.